दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए Blue Planet यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि आपको मिले हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन। दंगल फिल्म में आमिर खान की बेटी का किरदार निभाने वाली फातिमा सना शेख यशराज बैनर की अगली फिल्म thugs of hindustan के लिए फाइनल हो चुकी हैं। आपको बता दें कि इस फिल्म में बॉलीवुड सुपरस्टार aamir khan और अमिताभ बच्चन एक साथ दिखेंगे। ये फिल्म अगले साल यानी 2018 को दिवाली पर रिलीज होगी। फातिमा का नाम फाइनल होते ही एक बड़ी धूम मच चुकी है। इसके अनुसार इस फिल्म की शूटिंग शुरू होने से पहले ही विवाद हो रहा है। आपको बता दें कि कुछ समय पहले ये अफवाह उड़ी थी कि फातिमा को आदित्य चोपड़ा इसलिए फिल्म में नहीं लेना चाहते क्योंकि फिल्म में एक इंटेंस किसिंग सीन है जो कि aamir khan और एक्ट्रेस के बीच होना है। लिहाजा आदित्य चोपड़ा को आपत्ति इस बात पर थी कि पिछली फिल्म दंगल में आमिर खान ने फातिमा के पिता का किरदार निभाया था, तो संभव है कि इन्हें दर्शक इस रूप में पसंद ना करें। लेकिन अब जब इस प्रतिभाशाली एक्ट्रेस का नाम फाइनल हो ही चुका है तो इसमें भी कोई शक नहीं है कि ये सीन काफी विवाद खड़ा करेगा। अफवाहों की माने तो फिल्म में एक ड्रीम सीक्वेंस होगी जहां पर आमिर और फातिमा के बीच ये सीन होगा। हालांकि बॉलीवुड सुपरस्टार aamir khan की फिल्म हो और कोई विवाद ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है। उनकी पिछली फिल्मों पर भी नजर डालें तो कुछ ना कुछ विवाद जरूर हुआ है। शायद thugs of hindustan के लिए ये एक सीन ही काफी हो। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में आप भी इस पर अपनी राय जरूर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।